दो पक्षों के बिबाद में एक की मौत शब सड़क पर रखका परिजुनों ने किया हंगामा रामपुर कोतवाली थाना चेतर में राजनेतिक बिबाद को लेकर दो पक्ष आमने सामने आ गए जिसमें दोनों पक्षों के कुछ लोग घायल हो गएते जिसमें एक पक्ष के सदीक एमत भी बुरी तरह से घायल हुएते ये घटना 24 सेतंबर की है इस बिबाद में सदीक एमत की ओरचे थाना टांडा में एक NCR दर्ज हुई थी जिसमें चार लोगों को नाम दर्ज किया गय आज गंबी रूप से घायल सदीक एमत की मिर्टियों के बाद परिजोनों ने शब को सड़क पर रखकर पूरा रास्ता जाम कर दिया मिर्टक के परिजोनों की मांगती की चोके इंचार्ज और थाना टांडा कोतवाल को बढ़खास्त किया जाए इन लोगों की मिली भगत स सदीक एमत की मिर्टियों हुई है काफी देर परिजोनों ने हंगामा काटा उसके बाद अपर पुलिस अदिक्षक साहित कई थानों के पुलिस महां पहुंची वह परिजोनों को समझाया कि जो लोग भी इसमें दोशी है उनको बक्षा नहीं जाएगा उन सब कि खिलाफ कर से काटोर कारे वही की जाएगी इस आश्वाशन पर ही परिजोनों ने सब को चाड़क से हटाया किस बात को लेकर आप किस वात को लेकर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर आप क्या मांग करना कर चाहते हैं जोनों की अधिकारियां की जमलित करें और जितने ही हमारे मुझी है यह कि अफ्ताव हों है और हमारे भाई तो जील इफे जग है वह बागा साहँ किस बाई से जेल गोजे हैं कब से गेड़ बाड़ी रखिये हैं आपकी जब तो पुलिस परिशासन की क्या माने क्या माने क्या मानें वोई कराने वाले उनकी मानेंगे तो ऐसा अधिकारी द्वाई के जब तक दो दिन चार दिन भी लगें है तब लगें तब चली तब चली अधार आज के चाहते हैं ये टांडा थाने का लालपुर गांव थे परसों यहां दू पक्सों के बीच में लड़ाई होती दोनों पक्सों एक दूसरे की खिलाब तहिए दिशी इसके आधार पत् सब्सक्राइब कर दिया है और कल जब उनकी मिर्च हो गई है तो पोस्मार्टम रिपोर्ट कल साम को प्राफ्ट हुई है उसके आधार पर उसे 304 में अल्टर दिया है परिजनों का कहना है कि सारी 302 होना चाहिए हमने उन लोग पास्वस्त कर दिया है कि पूरी बेचना ही यह करना से हटा करके क्राइम ब्रांच के मार्टम से खराई जाएगी और पूस्मार्टम रिपोर्ट का अध्यान चूकि 304 है वैसे भी सिंगर लेविक भी किया जाता है तो अध्यान करके और उसमें 302 है तो 302 की बड़ोत्तरी में भी कोई कार्वस्त छोड़ी नहीं जाएग वो तहरीर भी इसी विवेचना का पार्ट होती है जिसको टांडा की जीडी में सामिल करा दिया गया है जो भी टीम हमारी क्राइम ब्रांच की जाच करेगी तप्तीश करेगी उसको कागज उपलद करा दिये जाएगी इसके अलावा पीडिक पक्ष उस टीम को इंवेस्टि प्रिश्टिकॉन से हमारे लिए अत्य शंबेदन सील गाउं में से एक है और किसी भी कीमत पर चुनाव शांतिकॉन जंग से कराना यह हमारी भीजिक जिम्मेदारी है इस नाते अभी से नकेल अकिसी जाएगी ताकि चुनाव शांतिकॉन को तर यह जो आरूपी बताया है अभी देखिए ऐसा है कि कल पीम रिपूर्ट के आधार में सामको केस अल्टर हुआ है उसके बाद से मितक के परिजनों और उनके स्वजनों में आप रूस्ताज इसको देखकर कि आपने देखा है हम लोगों को भी आना पड़ा यह सारे बाते निपड जाने के बाद आप कि वेचना ही पड़ा महत्तुकून काम है क्योंकि उसके एक एक फाक्चर मांदी नियाले के समक्स जाए हुआ है